सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 38 डिस्कस करें बच्चों। क्लास 8 की worksheet है इंग्लिश की, 6 दिसंबर 2021 की लेसन है दिस इज जॉडीज फ़ोन। ये जॉडी का फ़ोन है। तो देखिए आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो पहले हम ये देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है wild animals live in village और एट आवर होम। जो जंगली जानवर होते हैं बच्चों वो हम जंग वो गाँव में या हमारे घरों में रहते हैं। तो इसका हमें आंसर देना ट्रू या फॉल्स में, तो हम फॉल्स लिखेंगे क्योंकि वो जंगलों में रहते हैं, हमारे घरों में या फिर गाँवों में नहीं रहते। क्वेश्चन नंबर 2 है write the name of some animal you are afraid of. आपको कुछ ऐसे जानवरों के नाम लिखने हैं जिनसे आप डरते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देंगे लॉयन, टाइगर, बियर। शेर, चीता, भालू कुछ ऐसे जानवर हैं जिनसे हम लोग डरते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। Write 2 qualities of your favourite animal. आपका कोई भी मनपसंद ऐसा जानवर, उसके 2 गुण लिखने हैं आपको। तो मैंने यहाँ कैट के बारे में लिख दिया है। बहुत क्यूट होती है कैट, बिल्ली जो होती है मुझे बहुत पसंद है और बहुत इनोसेंट होती है, मासूम लगती है देखने में। ये 2 क्वालिटीज़ मुझे उसकी पसंद है। आपको भी अगर कोई एनिमल पसंद है और उसकी कोई क्वालिटीज़ पसंद है तो आप वो लिख देना, वरना आप सेम यहाँ ये भी लिख सकते हैं। आप भी देखते हैं। Read the passage carefully and answer the following question. Passage को ध्यानपूर्वक पढ़ना और प्रश्नों का उत्तर देना है। तो पढ़ते हैं। We took its mother and it was not to blame. हमने माँ को लिया और ये ब्लेम करने वाली बात नहीं थी, आरोप लगाने वाली बात नहीं थी। Surely it seems ungrateful to leave it to starve. वो कहता है कि हमने उसकी माँ को लिया है। एक यहाँ पर हिरन के बच्चे की बात हो रही है। वो कहते हैं कि और निश्चित रूप से उसे अकेला और भूखा छोड़ देना ठीक नहीं होगा। Son, I can't say no to you. जो जॉडी एक बच्चा दिखाया है, उसके फादर दिखाए ये रहे, पिक्चर में भी दिखाए हुए। उसके फादर को एक सांप ने काट लिया था इस स्टोरी में और उनका पॉइजन निकालने के लिए वो एक हिरनी को मार देते हैं और उसके लीवर और हार्ट का यूज़ करते हैं पॉइजन निकालने में। तो एक बच्चा बच जाता है वहाँ पर, जो हिरन का बच्चा था, और उसके बारे में जॉडी सोचता है कि हमने उसकी माँ को लिया, मतलब उनका यूज़ किया, उन्हें मार डाला हमने, और अब उनके बच्चे को अकेले छोड़ देना ये ठीक नहीं होगा। तो उसके पापा कहते हैं हाँ बेटा, मैं तुम्हें मना नहीं कर सकता, मैं तुम्हें नहीं न, नहीं कह सकता।
I never thought I had live to see another day. मैंने कभी नहीं सोचा था कि कोई ऐसा दूसरा दिन भी होगा जिसमें मैं जीवित रहूँगा। मतलब उस समय उसे ऐसा लग रहा था उसके पिता को कि वो अब नहीं बचेंगे। Can I ride back with Millwheel and see if I can find it? तो जॉडी अपने पिता से पूछता है कि क्या मैं मिलवील के साथ घोड़े पर उसके पीछे बैठकर उस हिरन के बच्चे को ढूँढने जा सकता हूँ? टेल योर माँ I said you can go. और उसके पिताजी कह देते हैं उस बच्चे से कि अपनी माँ को बता दो और मैं तुम्हें जाने के लिए कह सकता हूँ। He sidled back to the table and sat down. वो साइड वाली टेबल पर बैठा था, वहाँ से उठ गया। His mother was pouring coffee for everyone. उसकी माँ हर किसी को कॉफ़ी दे रही थी। He said, उसने कहा, माँ Pa says says I can go bring back the fawn. तो वो अपनी माँ से कहता है, माँ पापा कह रहे हैं कि मैं हिरन के बच्चे को वापस लाने जा सकता हूँ। She held the coffee pot in mid air. उनके हाथ में जो कॉफ़ी पॉट था वो बीच हवा में ही रह गया और वो चिल्लाई, what fawn, क्या हिरन का बच्चा? The fawn belonging to the doe we killed. वो जॉडी कहता अपनी माँ से कि वो हिरन का बच्चा उसी हिरनी का था जिसे हमने मारा था। We use the doe's liver to draw out the poison and save Pa. हमने उसके लीवर का यूज़ पापा का पॉइजन निकालने के लिए और उन्हें बचाने के लिए किया। She gasped, well for pity sake, Pa says it would be ungrateful to leave it to starve. जैसे उसकी माँ कहती है कि कृपया ऐसा मत करो, उसे जाने से रोकना चाहती है, तो वो जोडी कहता है कि पापा कहते हैं कि उसे छोड़ना, उसको भूखा छोड़ना, बिना माँ के छोड़ना ठीक नहीं होगा। डॉक विल्सन भी एक आदमी है इस स्टोरी में, तो वो कहता है दैट्स राइट मैम, बिल्कुल ठीक बात है। Nothing in the world come quite free, कुछ भी हमें इस संसार में फ्री में नहीं मिलता। The boy's right and his daddy's right. ये लड़के का अधिकार है और ये उसके पिता का भी अधिकार है। अब सी सेक्शन देखते हैं, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं। Now complete the following sentences using the hints given in bracket. Bracket में आपको करेक्ट ऑप्शन लेना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या आएगा, पा आएगा। यहाँ पर पा सेड, उसके पिता क्या कहते हैं, Pa said surely it seems ungrateful to leave it to starve son. वो कहते हैं निश्चित रूप से बेटा हमें उसे भूखा छोड़ना ठीक नहीं होगा। I can't say no to you, मैं तुम्हें नहीं नो नहीं कह सकता। I never thought I had live to see another day. तो यहाँ पर ये ये पूरी लाइन जॉडी के फादर ने कही थी, तो यहाँ पर आ जाएगा पा। नेक्स्ट लाइन है गैस्प्ड, तो यहाँ पर आ जाएगा मदर, क्योंकि ये लाइन किसने बोली थी, उसकी मदर ने बोली थी। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट देखते हैं answer the following question. What fawn, who ask this question.
हिरन का बच्चा ये बात किसने पूछी थी? मिलवील ने या उसकी माँ ने? तो ये बात उसकी माँ ने पूछी थी, तो आप मदर लिख देंगे। नेक्स्ट है nothing in the world come quite free, इस संसार में कुछ भी हमें फ्री में नहीं मिलता। हुज स्टेटमेंट इज दिस, ये किसका स्टेटमेंट था? तो हम लिख देंगे this is Doc Wilson statement. ये डॉक विल्सन का स्टेटमेंट था, उनका कथन था, उन्होंने बोली थी ये बात। नेक्स्ट है the doe saved Jodi's father life, true और फॉल्स? जो डो थी, हिरनी थी जो, उसने जोडी के पिता के पिता की लाइफ को बचाया था, उन्हें जीवन दिया उसने। ये बात ट्रू है या फॉल्स? तो ये बात ट्रू थी, तो इसमें आप लिख देंगे ट्रू। तो आपकी worksheet कंप्लीट हो गई बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.